हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग क्लास नाइन्थ की फिजिक्स का जो है लास्ट चैप्टर करने वाले हैं, यानी कि जो साउंड वाला चैप्टर है, तो वो हम लोग, हम लोग उसका जो है रिवीजन करने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज एंड तक देखना। इससे पहले के जो चैप्टर्स हैं, चार चैप्टर्स, वो मैं दो वीडियोज में ऑलरेडी करा चुका हूँ, ठीक है। तो वो मैंने प्लेलिस्ट में ऐड कर रखे हैं और बाकी जो केमिस्ट्री के एमसीक्यूज मैंने प्रैक्टिस करवाए हैं आपके लैब अटेंडेंट के एग्जाम के लिए, तो वो भी मैंने प्लेलिस्ट में ऐड कर रखे हैं और प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, तो आप अगर चाहें तो वहां से जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर का जो नाम है वो है साउंड। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी रहती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, ठीक है। तो साउंड के बारे में आपको पता ही है साउंड क्या होता है, ठीक है। जब हम बोलते हैं या कोई भी चीज़ वाइब्रेट करती है तो वाइब्रेशन की वजह से जो है साउंड प्रोड्यूस होती है, ओके। अब यहाँ पर जो है प्रोडक्शन ऑफ साउंड के बारे में कुछ दे रखा है, ठीक है। तो जैसे ट्यूनिंग फोर्क देखा होगा, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है। तो ट्यूनिंग फोर्क बेसिकली इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ये आपने डॉक्टर्स के पास भी देखा होगा, जब वो आई ईयर्स को टेस्ट करते हैं तो ये ट्यूनिंग फोर्क जो है ये पास में जो है आपके कान के पास बजाकर देखते हैं और आपसे पूछते हैं कि आपको आवाज आ रही है, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब इसको हिलाते हैं थोड़ा सा तो इसके जो दो टोंग्स हैं वो वाइब्रेट करते हैं, तो वाइब्रेशन की वजह से क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर दे रखा है। तो बेसिकली आपको ये याद रखना है कि जो प्रोडक्शन ऑफ साउंड होता है वो किसकी वजह से होता है, वाइब्रेशंस की वजह से होता है। अगर किसी भी चीज में वाइब्रेशंस आ रही हैं, ठीक है, और किसी भी चीज से मतलब टकरा के जब वाइब्रेशंस वापस आती है तो तब क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस होती है। फिर प्रोपोगेशन ऑफ साउंड के बारे में दे रखा है कि साउंड जो है वो सोर्स से लेकर आपके कानों तक कैसे पहुंचती है, ठीक है, मतलब सोर्स से रिसीवर के पास कैसे पहुंचती है, ये यहाँ पर बताया गया है। तो मैं आपको बता दूं, जैसे मान लो कहीं से साउंड आ रही है, ठीक है, सपोज हम एग्जांपल लेते हैं बेल का, तो एक बेल जो है कोई बजा रहा है और आप थोड़ी दूर पर कहीं पर खड़े हैं और आपको जो है उस बेल की आवाज सुनाई दे रही है, तो वो कैसे सुनाई देती है? देखो, पहली चीज तो याद रखना कि साउंड को प्रोपेगेट करने के लिए एक मीडियम की जरूरत होती है, ठीक है। अगर मीडियम नहीं होगा, मीडियम का मतलब है कि जैसे हमारे आसपास कैसा मीडियम होता है, एयर का मीडियम होता है, एयर के मॉलिक्यूल से चारों तरफ, ठीक है, एयर के पार्टिकल्स से चारों तरफ। तो एक मीडियम की जरूरत होती है साउंड के प्रोपोगेशन के लिए। अगर मीडियम अवेलेबल नहीं होगा तो साउंड आपको सुनाई नहीं देगी, वैक्यूम के केस में साउंड नहीं सुनाई देगी। आप अगर मून पर चले जाओ या आउटर स्पेस में जाते हो तो आप अगर किसी से कुछ बोलोगे तो उसको जो है सुनाई नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि वहां पर मीडियम की प्रेजेंस नहीं है, ठीक है। और साउंड जो है एक मैकेनिकल वेव होती है, इस चीज को याद रखना, क्योंकि इसमें मैकेनिकल वाइब्रेशंस आती हैं, ठीक है। तो अब देखो, मैंने बताया कि जैसे बेल कोई बजा रहा है तो आपको कैसे आवाज सुनाई देगी, तो जो बेल बज रही है वो बेल बजने के बाद क्या होता है, जो उसके चारों तरफ एयर मॉलिक्यूल्स होंगे या एयर पार्टिकल्स जो होंगे वो क्या होंगे, उस बेल के बजने की वजह से जो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हो रही है उस बेल में, तो वो बेल की जो वाइब्रेशंस हैं उसके जो चारों तरफ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं वो वाइब्रेशन उसमें ट्रांसमिट होंगी, ठीक है। वो वाइब्रेशन क्या होंगी, ट्रांसफर हो जाएँगी उन चारों तरफ के जो मॉलिक्यूल्स हैं एयर के। फिर क्या होगा, वो जो मतलब वो क्या हुआ, वो पार्टिकल्स वाइब्रेट हुए, वाइब्रेट होने के बाद वो अगले वाले जो नेक्स्ट पार्टिकल्स हैं उनको वाइब्रेट करेंगे, और जो वो पार्टिकल्स वाइब्रेट हुए वो अपने नेक्स्ट वालों को वाइब्रेट करेंगे, ठीक है। ऐसे ही चलता रहेगा तब तक जब तक वाइब्रेशन की जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है बेल से वो खत्म नहीं हो जाती, पूरी खत्म नहीं हो जाती, ठीक है। तो आप जैसे कि खुद ही रियलाइज करते हो, आप जितना सोर्स से दूर जाते रहोगे उतनी ही कम आवाज आपको आएगी, ठीक है। तो बेसिकली होता है क्या, जैसे कोई बेल बजा रहा है तो जो वाइब्रेशन वहाँ से प्रोड्यूस हुई, वहाँ के बगल, वहाँ के जो चारों तरफ के पास, ए, चारों तरफ जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं उसमें वाइब्रेशंस आई, फिर उसके बाद उसके जो चारों तरफ वाइब्रेशंस आई, मतलब जो मॉलिक्यूल्स हैं उसमें आई, ऐसे करते करते आपके कान तक जो है जो भी मतलब आपके बीच में एयर प्रेजेंट है, तो ऐसे जितने मॉलिक्यूल्स उसके बीच में आ रहे होंगे आपके कान से लेकर बेल तक सारे वाइब्रेट होते हुए आएँगे। सभी को क्या होगा, सभी मॉलिक्यूल्स को एनर्जी मिलती जाएगी और सभी वाइब्रेट होते रहेंगे और आपके कान में जो ईयर ड्रम प्रेजेंट होता है उस पर जाके हिट करेंगे, ठीक है। वो वाइब्रेशंस क्या होंगी, आपके कान पर जो ईयर ड्रम है उस पर हिट करेंगी। हिट करने के बाद क्या होगा, वो आपके जो क्या बोलते हैं कॉकलिया एक प्रेजेंट होता है स्ट्रक्चर हमारे कान में, इनर ईयर में, वो कॉकलिया क्या करता है, वो इन मैकेनिकल वाइब्रेशंस को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है। वो कन्वर्ट करने के बाद आपके कान के इनर ईयर के अंदर क्या होता है, एक ऑडिटरी नर्व होती है, वो नर्व से इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स क्या होते हैं आपके ब्रेन में जाते हैं। ब्रेन में जाने के बाद आप उसको इंटरप्रेट कर पाते हो कि किस चीज की आवाज है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रोपेगेशन होता है साउंड का। क्लियर हो गई इतनी बात? ओके। यहाँ पर एक प्रैक्टिकल दे रखा है, वैसे आप एक बार एनसीईआरटी जरूर पढ़ लेना, ये मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, ठीक है। और एक चीज मैं बता दूँ कि लाइट जो होती है, लाइट को ट्रैवल करने के लिए कोई मीडियम की जरूरत नहीं होती, ठीक है, लेकिन साउंड को होती है, तो ये चीज भी आप ध्यान रखना, ठीक है। बाकी यहाँ पर कुछ एक्सपेरिमेंट वगैरह दिया है। अब यहाँ पर देखो एक चीज दी है, जैसे ट्यूनिंग फोर्क का एग्जाम्पल दिया है, तो जब कोई भी साउंड प्रोड्यूस होती है तो उसमें दो बिहेवियर्स हमको दिखते हैं, ठीक है। क्या होता है कि जब एयर के पार्टिकल्स या मीडियम के पार्टिकल जो है वो वाइब्रेट कर रहे होते हैं, तो एक बार को वो पार्टिकल्स क्या होते हैं, वाइब्रेशन की वजह से कंप्रेस होते हैं, और दूसरी बार में क्या होते हैं वो लूज हो जाते हैं, वहाँ पर प्रेशर जो होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। तो एक बार क्या होता है, वाइब्रेशन की वजह से, मतलब जैसे ही धक्का आगे की तरफ लगेगा तो क्या होगा, वहाँ के पार्टिकल्स की डेंसिटी बढ़ जाएगी, या आप बोल सकते हो वहाँ पर प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, वो प्रेशर जब हल्का होता है, जब रिलीज होता है प्रेशर, दूसरे केस में, ठीक है, उसके बाद जब वापस अपनी पोजीशन पे पार्टिकल्स आते हैं तब वो प्रेशर लूज हो जाता है, वहां पर जो पार्टिकल्स की डेंसिटी है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो इन्हीं दो रीजन्स को बता रखा है। तो जहां पर पार्टिकल्स की डेंसिटी ज्यादा होगी उसे हम बोलते हैं रीजन ऑफ कंप्रेशन, और जहां पर पार्टिकल्स की डेंसिटी कम होती है उसे हम बोलते हैं रीजन ऑफ रेयरफैक्शन, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा है vibrating object creating a series of compression and rarefaction. तो इसी तरीके से क्या होता है, सोर्स से जो भी वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है, जो भी साउंड प्रोड्यूस होती है, तो ऐसी number of compression, rarefaction, compression, rarefaction, यही क्या ऐसी सीरीज चलती आती है और ऐसी सीरीज क्या होती है, रिसीवर के पास पहुंचती है, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या होता है, साउंड आपके प्रोपोगेट होती है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है ये बेल जार का। इस, अ, इस, अ, जार में क्या है, इन्होंने बेल लगा दी है और इस जार की जो, जो भी एयर थी वो इन्होंने वैक्यूम पंप से खींच ली है। उसके बाद जब ये बेल को बजा के देखेंगे तो इनको बेल की आवाज नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि अब इस जार में कोई भी मीडियम प्रेजेंट नहीं है, यहाँ पर कोई भी पार्टिकल्स प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। तो जिस वजह से जो है साउंड प्रोड्यूस यहाँ पर नहीं हो रही है, ठीक है। ये चीज यहाँ पर दी हुई है। बाकी एक चीज ध्यान रखना, आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि साउंड वेव्स जो होती है वो किस टाइप की वेव्स होती हैं, तो ये याद रखना sound waves are longitudinal waves और क्या होती है, मैकेनिकल वेव्स होती हैं, ठीक है। तो दो चीजें आपको याद रखनी है, साउंड वेव्स किस तरीके की होती है, लॉन्गिट्यूडनल होती हैं और मैकेनिकल वेव्स होती हैं। और जो आपकी लाइट होती है वो किस तरीके की वेव होती है, वो होती है आपकी ट्रांसफर वेव, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव बेसिकली होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखो लिखा भी होगा, देखो यहाँ पर लिखा है, अ, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि लॉन्गिट्यूडनल वेव की जो डेफिनेशन है वो क्या होती है। ये देखो, the फोर्थ लाइन देख सकते हो आप, the particles do not move from one place to another but they simply oscillate back and forth about their position of rest, ठीक है। तो आगे पीछे आगे पीछे क्या होता है, जो पार्टिकल्स होते हैं वो वाइब्रेट करते रहते हैं, ठीक है। This is exactly how a sound wave propagates, hence sound waves are longitudinal wave. तो आगे पीछे जो, अ, पार्टिकल्स का मोशन होता है, वाइब्रेशन होता है, ठीक है, टू एंड फ्रो मोशन जो होता है, उसे, उसी की वजह से इनको क्या कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं, ठीक है। और जो ट्रांसफर वेव के होती है उनमें क्या होता है, in a transverse wave particles do not oscillate along the line of the wave propagation but oscillate up and down about their mean position as the wave travels, ठीक है। तो ट्रांसफर के केस में याद रखना कि ऊपर नीचे वाइब्रेट होती है और लॉन्गिट्यूडनल के केस में आगे पीछे वाइब्रेट होती है, ठीक है। जिस डायरेक्शन में साउंड फ्लो हो रही है, साउंड जा रही है, उसी डायरेक्शन में क्या होता है, आपके लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के जो मतलब पार्टिकल्स हैं वो वाइब्रेट होते हैं, लेकिन ट्रांसफर वेव्स में ऊपर नीचे अप एंड डाउन होते हैं, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना। तो ये मैंने आपको बता दिया। फिर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हैं यहाँ पर साउंड वेव के, फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड, स्पीड, ये सब क्या होता है। देखो फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कि एक सेकंड में कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स जो है साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है।
जैसे यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, ये देखो एक साउंड वेव सपोज, ये सपोज एक साउंड वेव की मतलब आ, क्या दिखा रखा है, साउंड वेव को रिप्रेजेंट कर रखा है, ठीक है। तो वेव कुछ इस तरीके से जाएगी। तो अब क्या होता है, एक चीज याद रखना कि ये जो ऊपर वाला कर्व होता है, ठीक है, जो ऊपर आपको कर्व दिख रहा है उसे हम क्रेस्ट बोलते हैं, और जो नीचे वाला कर्व होता है, जो नीचे वाला एम्पलीट्यूड का जो सेक्शन होता है, ठीक है, मतलब जो बीच वाली लाइन है उससे जो नीचे वाला पार्ट है उसे हम ट्रफ बोलते हैं, ठीक है। तो क्रेस्ट ऊपर वाला पार्ट हो गया, ट्रफ नीचे वाला पार्ट हो गया। क्लियर हो गया इतनी बात। और क्या होता है कि जो आपकी बीच वाली लाइन है, ठीक है, जो कि आपकी एक्सिस हो गई, तो एक्सिस से लेके क्रेस्ट का जो डिस्टेंस होता है उसे ही हम एम्पलीट्यूड कहते हैं, या फिर आप बोल सकते हो कि एक्सिस से लेकर ट्रफ तक का जो डिस्टेंस होता है उसे हम एम्पलीट्यूड बोलते हैं। एम्पलीट्यूड का मतलब होता है कि मैक्सिमम जो है साउंड वेव कितना मतलब वाइब्रेट हो रही है, ठीक है, मतलब जो पार्टिकल है, पार्टिकल मैक्सिमम कितना वाइब्रेट हो रहा है उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। उसी डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड, ठीक है। अब क्या होता है कि एक सेकंड में कितनी साइकिल पास होंगी, तो साइकिल किसे बोलते हैं हम, एक साइकिल का मतलब होता है एक क्रेस्ट से लेकर दूसरे क्रेस्ट तक, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कि एक ट्रफ से लेकर दूसरे ट्रफ तक, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, एक साइकिल बोलते हैं। तो ये जो आ, क्या बोलते हैं, एक साइकिल हो गई, ठीक है। तो अगर एक सेकंड में आप किसी वेव की ये निकाल रहे हो कि कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स कंप्लीट हो रही हैं एक सेकंड के अंदर, उसे हम क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ठीक है, number of cycles per second. अब यहाँ पर लैम्डा भी एक चीज लिखी हुई, तो लैम्डा का मतलब होता है कि टू कॉन्जिक्यूटिव वेव्स के बीच में जितना डिस्टेंस होता है उसे हम लैम्डा बोलते हैं, यानी कि वेवलेंथ, ठीक है। तो अगर दो क्रेस्ट के बीच में आप डिस्टेंस देख रहे हो तो वो भी लैम्डा होगा, और दो ट्रफ के बीच में डिस्टेंस देख रहे हो तो वो भी लैम्डा होगा। क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। और यहाँ पर वही दे रखा है कंप्रेशन रेयरफैक्शन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, तो इस तरीके से सीरीज बनती जाती है। तो कंप्रेशन के केस में देखो एम्पलीट्यूड ऊपर की तरफ होता है, रेयरफैक्शन के केस में एम्पलीट्यूड नीचे की तरफ आ जाता है, यानी कि कंप्रेशन के केस में आपका क्रस्ट बनेगा और रेयरफैक्शन के केस में, के केस में आपका क्या बनेगा, ट्रफ बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। तो फ्रीक्वेंसी बता दिया मैंने आप, आपको, एम्पलीट्यूड बता दिया। फ्रीक्वेंसी की यूनिट जो होती है वो हर्ट्ज होती है, ठीक है, या फिर पर सेकंड होती है। स्पीड क्या होता है, स्पीड ऑफ साउंड का मतलब वही है कि कितने स्पीड से जो है साउंड ट्रेवल कर रही है, वही आपका स्पीड ऑफ साउंड होता है। इसकी यूनिट मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है। और यहाँ पर वही दे रखा है, लैम्डा वगैरह के बारे में दे रखा है कि क्या होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं ये जो होता है टाइम पीरियड, ठीक है, वन अपॉइंट टी जो यहाँ पर लिखा है, तो टाइम पीरियड क्या होता है, तो टाइम पीरियड का मतलब ये होता है कि एक साइकिल कंप्लीट होने में जितना टाइम लग रहा है, यानी कि एक क्रेस्ट से जब दूसरा क्रेस्ट बन रहा है तो उसके बीच में कितना टाइम कंज्यूम हुआ, या एक क्रेस्ट, एक ट्रफ और दूसरे ट्रफ के बीच में कितना टाइम लगा, उसी को हम क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड बोलते हैं। और एक रिलेशन होता है फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड के बीच में, ये लिखा है यहाँ पर frequency and time period are related as follows, ठीक है। तो frequency is equal to one by T होता है। फ्रीक्वेंसी को न्यू से हम लोग डिनोट करते हैं, एन यू यानी कि न्यू।
ठीक है, न्यू का सिंबल बिल्कुल वी जैसा होता है, ठीक है। तो frequency is equal to one by T, इसको आप याद रखना, इससे आपका न्यूमेरिकल या फिर डायरेक्ट यही रिलेशन पूछा जा सकता है कि फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड में क्या रिलेशन होता है, कि frequency is equal to one upon time period, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हो पिच के बारे में यहाँ पर कुछ बताया गया है, ठीक है, कि पिच क्या होता है। तो देखो पिच का मतलब होता है एम्पलीट्यूड बता रहा है वो, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो pitch is one of the characteristics, thus, uh, thus a high pitch sound corresponds to more number of compression and rarefaction passing a fixed point per unit time, ठीक है। तो पिच का मतलब ये होता है कि जितने नंबर ऑफ कंप्रेशंस या जितने नंबर ऑफ रेयरफैक्शंस जो एक साथ हो रहे हैं वो पर यूनिट टाइम में कितने हो रहे हैं वो हमको पिच बताता है, ठीक है। तो ऊपर वाली जो आप वेव देख सकते हो इसमें आपके कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस बहुत कम है, यानी कि जो क्रेस्ट और ट्रफ बन रहे हैं वो बहुत कम बन रहे हैं, लेकिन नीचे वाली वेव्स में देखो कितने सारे क्रेस्ट और कितने सारे ट्रफ बने हैं। तो पहली वाली वेव को हम बोलेंगे कि जो किसकी वेव है ये लो पिच साउंड की वेव है, ठीक है, और दूसरी वाली को हम क्या बोलेंगे कि ये हाई पिच साउंड की वेव है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो ये इन्होंने एक रिलेशन दिया है स्पीड के बीच में और आपका डिस्टेंस, मतलब आ, क्या बोलते हैं वेवलेंथ के बीच में, फ्रीक्वेंसी के बीच में और स्पीड ऑफ साउंड के बीच में। तो ये रिलेशन याद रखना, आ, क्या बोलते हैं, पहली तो एक रिलेशन यहाँ पर देख लो, speed v is equal to distance upon time होता है, ये फॉर्मूला आपको पहले से पता है। तो स्पीड ऑफ साउंड को हमने क्या मान लिया, v मान लिया है। डिस्टेंस यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा वेवलेंथ हो जाएगा, यानी कि लैम्डा अपॉन टाइम। तो v is equal to lambda by t हो जाएगा, लैम्डा यहाँ पर शो नहीं कर रखा है, ठीक है, तो वो यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, उसे आप मतलब ये याद रखना कि v is equal to क्या होता है, लैम्डा बाई टी होता है, ठीक है। अब वन बाई टी मैंने बताया आपको क्या होता था, फ्रीक्वेंसी होता था, अभी हम लोग पढ़ के आए हैं, ठीक है। वन बाई टी क्या होता है आपका, फ्रीक्वेंसी होता है। तो वन बाई टी की जगह हमने फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू लिख दिया, तो v is equal to nu lambda जो है ये रिलेशन आ गया। लैम्डा का, लैम्डा का सिंबल आपको पता है कैसा होता है, पहला वाला लैम्डा बना हुआ है, दूसरा वाला जो v जैसा सिंबल बना है उसे ही हम न्यू बोलते हैं, ठीक है। तो v is equal to nu lambda, ये रिलेशन अच्छे से याद रखना, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, न्यूमेरिकल भी आ सकता है, ठीक है। सिंपल से न्यूमेरिकल होगा, अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो आप आराम से ये कर लोगे। तो v आपका मीटर पर सेकंड में होता है, लैम्डा आपका मीटर में होता है, न्यू जो होता है वो आपका पर सेकंड में होता है, ठीक है। तो speed is equal to wavelength into frequency, clear होगी इतनी बात, ठीक है। अब कुछ और चीजें हम लोग देख लेते हैं। Speed of sound in different media, यहां पर से भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। तो देखो स्पीड जो होती है साउंड की वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, एक तो डेंसिटी पे और एक टेम्परेचर पे। अगर मीडियम मतलब जिसमें साउंड प्रोपेगेट हो रही है, अगर वो मीडियम की डेंसिटी ज्यादा है तो साउंड की स्पीड जो होगी वो ज्यादा होगी। दूसरा केस ये है कि अगर टेम्परेचर मीडियम का ज्यादा है तो साउंड की स्पीड ज्यादा होगी। तो दोनों ही केसेस में क्या होती है, साउंड की स्पीड ज्यादा होती है। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है ये देखो लिखा है, the speed of the sound depends on the properties of the medium through which it travels, you will learn, ठीक है। The speed of the sound in a medium depends on the temperature of the medium, the speed of the sound decreases when we go from solid to gaseous state, ठीक है। तो सॉलिड में आपकी सबसे ज्यादा होगी स्पीड और गैशियस स्टेट में सबसे कम होगी, इस चीज को याद रखना, ठीक है। और बाकी ये लिखा ही हुआ है कि in any medium as we increase the temperature the speed of the sound increases, तो इस चीज को आपको याद रखना है। और ये वैल्यू भी चाहो तो याद रख सकते हो कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे स्पीड जो होती है साउंड की एयर में वो कितनी होती है, three thirty one metre per second, और ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस पे कितनी होती है, three forty four metre per second, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट पॉइंट था यहाँ पर जो आपको पता होना चाहिए। बाकी रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड है, reflection of sound basically light की तरह होता है, जैसे लाइट आपकी रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है, आपको पता है angle of incidence equal to angle of reflection होता है, उसी तरीके से साउंड के केस में भी होता है। तो साउंड जिस एंगल पे इंसिडेंट करती है उसी एंगल से क्या होता है, रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। उसके बाद इको के बारे में बताया कि इको बेसिकली क्या होता है, जैसे आपने सुना होगा कि आवाज गूंज रही है, ठीक है। जैसे क्या होता है, आप कभी एक बड़े से कमरे में जाते हो तो बड़े से कमरे में जाने के बाद जब आप कुछ बोलते हो तो वापस वो आवाज क्या होती है, टकरा के आपके पास आती है, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, इको बोलते हैं। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज दी हुई है आपको जो याद रखनी है। देखो यहाँ पर एक ये लाइन लिखी है, Thus, for hearing distance, distinct echoes, the minimum distance of the obstacle from the source of the sound must be half of this distance, that is 17.2 meter. इस चीज को याद रखना कि अगर आपको चाहिए कि आप इको प्रोड्यूस करवाओ, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि आप, आपकी जो आवाज है वो गूंजे, तो जो आप बोल रहे हो या जहां से जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है और जो आपका ऑब्स्टेकल है, मान लो आप किसी कमरे में खड़े हो और एक दीवार से आपकी ट-, आवाज जो है वो टकरा के आ रही है, तो वो जो दीवार है वो कम से कम सत्रह मीटर, सत्रह पॉइंट दो मीटर जो है दूर होनी चाहिए, ताकि आपकी जो आवाज है वो वहां से टकरा के जब वापस आई तो वो गूंजने लगे, ठीक है। तो इस चीज को याद रखना। क्लियर हो गई इतनी बात। 17.2 मीटर जो है इसकी वैल्यू है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका रिवर्बरेशन। तो देखो रिवर्बरेशन का मतलब ये होता है, जैसे आप किसी हॉल वगैरह में जब जाओ तो जब आप कुछ बोलते हो तो वो आवाज क्या होता है, बार बार रिपीट होकर आती है, ठीक है। जैसे किसी ने हेलो बोला तो हेलो बोलने के बाद जो है उसको पांच छह बार दोबारा से हेलो सुनाई देगा, ठीक है। इसी फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, रिवर-, रिवर्बरेशन बोलते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात। इको का मतलब होता है गूंजना आवाज, और इसका मतलब होता है आवाज बार बार रिपीट होकर वापस आना, ठीक है। समझ आ गई बात। तो इसको हम बोलते हैं रिवर्बरेशन। और बाकी इसको कम कैसे कर सकते हैं, हम लोग कुछ एब्जॉर्बेंट मटेरियल्स लगा सकते हैं, ठीक है। जहां पर आवाज गूंजती है तो उसको कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, एब्जॉर्बेंट, अ, मटेरियल्स लगा सकते हैं, लाइक, अ, कंप्रेस्ड फायर बोर्ड हो गया, रफ प्लास्टर हो गया, ड्रैपरीज हो गया, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें हम लोग इसको अब्जॉर्ब करने के लिए लगा सकते हैं। फिर uses of multiple reflection of sound, ठीक है। तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन ही होता है आपका रिवर्बरेशन में, ओके। तो इसका यूज किस लिए, किस किस चीज में होता है, जैसे मेगाफोन्स में होता है या लाउड हेलर्स में, ठीक है। मेगाफोन्स का मतलब होता है आपने हाथ वाला वो देखा होगा लाउड स्पीकर, उसी को हम मेगाफोन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसकी फोटो भी बनी, मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके का ये मेगाफोन होता है। तो उसमें जो है आपका मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है साउंड, साउंड, साउंड का।
फिर ट्रम्पेट्स हो गया, शहनाइज हो गया, इन सब में यही होता है, ठीक है। ओके, फिर स्टेथोस्कोप का याद रखना कि स्टेथोस्कोप जो होता है उसमें भी साउंड का बहुत ज्यादा रोल है। In stethoscope the sound of the patient heart beat reaches the doctor is by multiple reflection of the sound. Multiple time जो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है एक स्टेथोस्कोप में, उसमें क्या होता है, जो आपकी हार्ट या फिर लंग की जो साउंड है वो बार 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 बार, ये देख सकते हो आपकी ट्यूब जो यहाँ पर बना रखी है इन्होंने, बार बार क्या होता है, रिफ्लेक्ट होती है, रिफ्लेक्ट होने के बाद आपके कानों तक पहुंचती है, ठीक है। तो समझ आ गया, स्टेथोस्कोप में भी क्या होता है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है, हेल फोन्स में भी होता है, शहनाई में भी होता है, तो ये चीज याद रखना, ठीक है। बाकी एक चीज और यहाँ पर बताइए कि आपने सिनेमा हॉल में देखा होगा, सिनेमा हॉल का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बनाया जाता है कि पीछे की तरफ जो है, पीछे या आगे की तरफ क्या करते हैं, उसे कर्व्ड शेप का बनाते हैं। क्यों बनाते हैं? ताकि सारी जो साउंड मतलब रिलीज जहां से हो रही है, प्रोड्यूस जहां से हो रही है, वो रिफ्लेक्ट होके पूरे ऑडिटोरियम में, पूरे हॉल में जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है generally the ceilings of concert halls, conference halls and the cinema halls are curved so that sound after reflection reaches all corners of the hall, ठीक है। जो सीलिंग्स होती हैं वो आपकी कर्व्ड शेप की होती हैं। क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। फिर रेंज ऑफ हियरिंग, यहां से भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। कई बार ये पूछ लेते हैं कि ह्यूमन बींग्स की जो नॉर्मल रेंज है साउंड सुनने की, ठीक है, साउंड रिसीव करने की, वो कितनी होती है, तो वो होती है twenty hertz to twenty thousand hertz, आपको ऐसे दे सकते हैं, या फिर बोलेंगे twenty hertz to twenty kilo hertz. Clear हो गई इतनी बात। तो मिनिमम साउंड जो एक ह्यूमन बीइंग सुन सकता है वो कितनी आपकी ट्वेंटी हर्ट्ज है उसकी फ्रीक्वेंसी, और जो मैक्सिमम साउंड एक ह्यूमन बीइंग सुन सकता है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, ट्वेंटी किलो हर्ट्ज या फिर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, ठीक है। बाकी जो पांच साल से नीचे के बच्चे होते हैं और जो कुछ एनिमल्स होते हैं और जो डॉग्स होते हैं वो पच्चीस किलो हर्ट्ज तक की साउंड सुन लेते हैं, मतलब वो अडल्ट ह्यूमन बीइंग से ज्यादा आवाज सुन सकते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात। पच्चीस किलो हर्ट्ज तक कौन, डॉग्स, पांच साल से कम के बच्चे और साथ ही कुछ में आ, कुछ एनिमल्स, ठीक है। तो जो ट्वेंटी हर्ट्ज से बिलो की जो साउंड्स होती हैं, ठीक है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, इंफ्रासोनिक साउंड या फिर इंफ्रासोनिक वेव्स बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी बात। बाकी राइनोसीरस के बारे में लिखा है, तो राइनोसीरस का मतलब जो गेंडा होता है वो क्या करता है, पांच हर्ट्ज से नीचे की फ्रीक्वेंसी में वो लोग बात करते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी जो ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से जो ऊपर वाली साउंड्स होती है उन्हें हम अल्ट्रासाउंड बोलते हैं, ठीक है। तो एक इंफ्रासाउंड होता है और एक आपका अल्ट्रासाउंड होता है। तो अल्ट्रासाउंड कौन कौन प्रोड्यूस करता है, ये चीज याद रखना, डॉल्फिन, बैट और प्रोपोइजेस, ठीक है। कौन कौन, डॉल्फिन, बैट्स और प्रोपोइजेस, तो इसका नाम याद रखना, ये ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ऊपर की साउंड प्रोड्यूस करते हैं। क्लियर हो गए। बाकी हियरिंग एड के बारे में दिया है, तो हियरिंग एड आपने देखा भी होगा, कुछ लोगों को जो है सुनने में जब दिक्कत होती है तो वो एक मशीन का इस्तेमाल करते हैं कान में लगाने के लिए, उसे ही हम हियरिंग एड बोलते हैं, ठीक है। तो उसका बेसिकली काम क्या होता है, जो भी कोई आवाज बोल रहा होता है, ठीक है, जो साउंड वेव आती है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है। कन्वर्ट करने के बाद क्या करता है, वो उसको एम्पलीफाई कर देता है। एम्पलीफाई का मतलब यह कि उसकी आवाज को तेज कर देता है। तेज करने के बाद वो आवाज जो है आपके कान के अंदर घुसती है और तब आप उसको सुन पाते हो, ठीक है। उसी को हम क्या बोलते हैं, हियरिंग एड बोलते हैं।
बाकी यहाँ पर एप्लीकेशन ऑफ अल्ट्रासाउंड दे रखा है कि अल्ट्रासाउंड का जो है यूज कहाँ कहाँ पर होता है, ठीक है। तो पहला तो है क्लीनिंग में, जैसे मतलब कोई पतली ट्यूब वगैरह है तो उसको क्लीन हम अल्ट्रासाउंड की मदद से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? क्योंकि अल्ट्रासाउंड में क्या है, पावर है, मैकेनिकल वेव्स है। जैसे आपने देखा होगा कभी बहुत तेज आवाज जब होती है, जैसे बिजली कड़कती है तो कई बार घरों के कांच भी टूट जाते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से अल्ट्रासाउंड वेव्स भी जो होती है, अल्ट्रासाउंड जो होती है उसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, किसी चीज को जो है किसी पाइप या किसी ट्यूब में से धक्का मार के उसको बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है it can be use to cracks, use to detect cracks and flaws in metal box. तो अगर कोई आपके पास मेटल का टुकड़ा है तो उसके अंदर आपको पता करना है कि इसके अंदर कोई क्रैक वगैरह तो नहीं है, क्योंकि जब कोई बिल्डिंग वगैरह बनाते हैं तो ये सब चीजें हमको चेक करनी पड़ती हैं, ठीक है। तो उसको चेक करने के लिए भी हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर हो गया इतनी बात, ठीक है। हाँ, फिर नेक्स्ट है ultrasound waves are made to reflect from various parts of the heart and from the image of the heart. This technique is called echocardiography. अगर हार्ट की जो है, मतलब जो आपका हार्ट है उसकी जो अगर आपको आवाज सुननी है, उसके बारे में आपको डिटेल्स चाहिए, तो हम जो क्या करते हैं, इकोकार्डियोग्राफी एक टेक्निक होती है जिसका इस्तेमाल किया जाता है और उसमें अल्ट्रासाउंड्स यूज होती हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपको पता है अल्ट्रासाउंड आप मतलब जैसे किसी को किडनी में स्टोन हो जाता है या फिर किडनी, गॉल ब्लैडर, लिवर या फिर यूट्रस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर बोलता है कि आप अपना अल्ट्रासाउंड करा कर ले आओ। तो अल्ट्रासाउंड बेसिकली काय के लिए किया जाता है, जिससे हमको ये पता चल पाए कि अंदर जो है कोई ट्यूमर ना हो, कोई स्टोन ना हो, तो ये चारी, ये सारी जो चीजें हैं वो डिटेक्ट हो जाती है किसकी मदद से, अल्ट्रासाउंड की मदद से। तो ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि किडनी स्टोन्स को डिटेक्ट करने के लिए हम कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो अल्ट्रासाउंड स्कैनर का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज ये भी है कि जो किडनी में स्टोन्स होते हैं उनको तोड़ने के लिए भी अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट दिया है सोनार। सोनार की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, इसको याद रखना, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। क्या बोलते हैं, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है। तो सोनार एक तरीके की डिवाइस होती है जो हमारी सबमरीन्स में लगाई जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये एक तरीके की सबमरीन या फिर जो शिप होते हैं उनमें ये लगाई जाती है। तो बेसिकली ये करती क्या है, सोनार डिवाइस क्या होती है, जैसे शिप के नीचे हमने लगा दी, उसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका डिटेक्टर, एक होता है आपका ट्रांसमीटर। तो ट्रांसमीटर क्या करता है, अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासोनिक वेव्स जो होती है उनको भेजता है। भेजने के बाद क्या होता है, अगर समुद्र में कोई चीज, मतलब कोई ऐसी चट्टान है या कोई ऐसी मेटल की चीज है, ठीक है, या कोई भी ऑब्स्टेकल है, ठीक है, तो उससे क्या होता है, वो टकरा के वापस आती है। तो इससे क्या करते हैं हम लोग, तो जितना टाइम उसको लगता है वो कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है, और जितनी स्पीड से जो है वो जा रही है अल्ट्रासोनिक वेव्स, वो हम, वो हमारे पास उसकी इंफॉर्मेशन होती है। तो इससे हम लोग डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं, speed is equal to distance upon time वाला फॉर्मूला लगा के। तो हमें ये पता चल जाता है कि इस समुद्र में, अगर हमको ये पता करना है कि इस समुद्र की गहराई कितनी है तो वो भी पता लगा सकते हैं, या फिर अगर कोई चीज समुद्र में नीचे पड़ी हुई है, ठीक है, तो वो भी चीज हम इससे पता लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि जो समुद्र होते हैं वहाँ पर शिप वगैरह डूब जाते हैं या फिर कोई नाव वगैरह डूब जाती है, ठीक है। तो उनको पता करने के लिए इस टेक्निक का यूज किया जाता है, ताकि मतलब अगर कोई उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी या किसी की डेड बॉडीज वगैरह हैं तो उनको ढूँढने के लिए इस टेक्निक का यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है और ये सबमरीन्स में भी यूज होती है। क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। बस बाकी यही दिया है, बाकी स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन ईयर दिया है। तो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या होता है ह्यूमन ईयर में। तो सबसे बाहर वाला जो पार्ट होता है जिसे आप पकड़ सकते हो, जिस, ठीक है, जब आपको पनिशमेंट मिलती है स्कूल वगैरह में, जब आपको पनिशमेंट मिली होगी तो आपसे बोला गया होगा कि अपने कान पकड़ो, तो जिस हिस्से को आप कान के पकड़ते थे उसे हम पिन्ना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पिन्ना, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, तो ईयर के जो होते हैं हमारे तीन पार्ट्स होते हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर। क्लियर हो गई इतनी बात। तो आउटर ईयर में आपका बेसिकली पिन्ना आ जाता है और जो उसके बाद क्या आ जाता है आपके ऑडिटरी कैनाल आ जाता है। तो ऑडिटरी कैनाल में क्या होता है, जो आपकी साउंड आ रही है वो वहाँ से पास होती है, ठीक है। और पिन्ना का काम क्या होता है, जो साउंड आ रही है उसको कैप्चर करने का काम होता है, इकट्ठा करने का काम होता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको, the outer ear is called pinna, it collects the sound from the surrounding, the collected sound passes through the auditory canal. At the end of the auditory canal there is a thin membrane called the ear drum और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ऑडिटरी कैनाल यहाँ पर जहाँ पर खत्म हो रहा है उसके एंड पे क्या होती है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन या फिर आपका क्या होता है, ईयर ड्रम होता है। क्लियर हो गया, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन बोलो या फिर ईयर ड्रम बोलो, एक ही बात है। When a compression of the medium reaches the eardrum, the pressure outside, uh, the pressure on the outside of the membrane increases and the force the eardrum inward, ठीक है। तो जब साउंड वेव पहुँचती है तो जब वहाँ पर कंप्रेशन आता है तो कंप्रेशन की वजह से क्या होता है, वो ईयर ड्रम पे झटका लगता है अंदर की तरफ, ईयर ड्रम जो होता है वो कंप्रेस हो जाता है थोड़ा सा। उसके बाद जब रेयरफैक्शन वाला वो आता है, रेयरफैक्शन वाली जो सीरीज आती है, मतलब रेयरफैक्शन वाला जो पार्ट आता है साउंड का, तो उस केस में क्या होता है, वो ड्रम फिर से लूज हो जाता है और बाहर की तरफ आ जाता है। तो इसी तरीके से क्या होता है, आपका ईयर ड्रम बार बार वाइब्रेट करता है, जिससे आपको साउंड के बारे में पता लगता है, ठीक है। Similarly the ear drum moves outward when a rarefaction reaches it. In this way the ear drum vibrates. The vibrations are amplified several times by three bones, ठीक है, the hammer, anvil and stirrup. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा भी पूछा भी जा सकता है कि जो ईयर में आपकी बोन्स होती हैं वो कौन कौन सी बोन्स होती हैं जिससे आपकी साउंड एम्पलीफाई होती है। तो इसका नाम याद रखना है हैमर, एनविल एंड स्टिरप, जो कि मिडल ईयर में होती है। The middle ear transmit the amplified pressure variation received from the sound wave to the inner ear. तो फिर क्या होता है, मिडल ईयर से आपकी इनर इनर ईयर में जाती है vibrations. In the inner ear the pressure variations are turn into electrical signals by the cochlea. तो कॉक्लिया का जो काम होता है इनर ईयर में वो ये होता है कि जो आपकी मैकेनिकल वाइब्रेशंस आई हैं, ठीक है, उनको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करना। These electrical signals are sent to the brain brain by the auditory nerve. उसके बाद जो ऑडिटरी नर्व होती है जिससे क्या होता है, ये जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हैं वो आपके ब्रेन तक पहुंच जाते हैं और ब्रेन फिर पता लगता पता लगा लेता है कि क्या बोला गया है या किस चीज़ की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। बाकी यहाँ पर बैट्स के बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट दिया है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए कि जो बैट्स होते हैं यानी कि जो चमगादड़ होता है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, मतलब अल्ट्रासोनिक हाई, मतलब अल्ट्रासोनिक जो साउंड है उसको फेंकते हैं, ठीक है, अपनी तरफ से उसको क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड को। और प्रोड्यूस करने के बाद वो साउंड जो है वो आ, मतलब जो भी प्रे होता है, उनका जो शिकार होता है, उससे टकरा के वापस आता है और उनके माइंड में ही ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन हो जाती है इससे कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो कितना दूर है। मतलब बेसिकली आप ये समझ सकते हो कि बैट के अंदर भी एक ऐसी टेक्निक है जो नेचुरल सोनार की तरह काम करती है, ठीक है। जैसे शिप में अभी हमने सोनार के बारे में बारे में पढ़ा था कि अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज हो रहा था, वैसे क्या होता है बैट्स के अंदर भी एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जिससे उनको ये पता चल पाता है कि जिसको जिस जो उनका शिकार है वो कितनी दूर है और कहाँ पर वो छुपा हुआ है। तो इससे क्या करते हैं, वो उसको पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है साउंड आपका जो चैप्टर था काफ़ी बड़ा है, मैंने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है इसके क्लियर करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद एक बार ज़रूर जो है इसका रिवीजन आप ज़रूर कर लें, ठीक है। रिवीजन कर लोगे तो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा आपके चैप्टर, ठीक है। बाकी इसके बाद जो भी टेंथ के फिजिक्स के चैप्टर हैं वो भी मैं आपको जल्दी से दे देता हूँ, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगेगी तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हो। इससे प्रीवियस पार्ट्स अगर आपको देखना हो या केमिस्ट्री के एमसीक्यूज देखने हो लैब असिस्टेंट के एग्जाम के लिए, तो उसकी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, वहां से जाकर आप चेक कर सकते हो। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लो, इनकेस हमें कोई फर्दर डिस्कशन करना है तो वो हम वहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल पर नहीं हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Okay, so thank you and have a nice day.